ठीक है। तो आप जब ये परचेस कर रहे होंगे, आपने भी ये भी देखी और भी गाड़ियाँ रन करते हैं आप तो फोर बाई फोर में Thar भी अवेलेबल है मार्केट में, ठीक है, और भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो जब ये परचेस की तो इसी को लेना कोई स्पेसिफिक रीज़न आपका? उसके अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं, क्योंकि आप जैसे आपने ये लिए, क्योंकि Thar काफ़ी टाइम से अवेलेबल है मार्केट में, वो भी ऑप्शन एक अच्छा बनता है, बट थोड़ा बल्कि बॉडी है, आप बोल रहे हैं रोलिंग वाला इशू ज़्यादा होता है उसमें, कंफर्टेबल है, इनग्रेस एग्रेस में भी कंफर्टेबल नहीं है वो, ये सब चीज़ें आपको इसमें कंफर्टेबल है कंप्लीट चीज़ें, ठीक है।
हाँ बिल्कुल कंफर्टेबल।
आप
बाकी इसके अंदर जैसे
ठीक है, एक पॉइंट और पूछते हैं अपने, जैसे इसके टायर साइज़ वैसे तो सफिशिएंट है, स्पेस भी काफ़ी अच्छा ऑफ रोडिंग के अकॉर्डिंग, बट आपको लगता है कि थोड़ा टायर साइज़ इसका ये तो हो गई इसकी ऑफ रोडिंग के फीचर्स और बात है उसके बारे में, ये कंफर्टेबल है कंप्लीट। सिटी में भी आप इसको यूज़ करते होंगे, सिटी राइड में भी, वहाँ कैसे परफॉर्मेंसेस?
बिल्कुल कर
तो साथ में मैम भी हैं आपके और ग्रैंडसन भी हैं, तो ma'am sir four by four use करते हैं, ठीक है, तो आपको कैसा लगता है इसकी परफॉर्मेंस गाड़ी की जब आप में रन करते हैं? क्योंकि नॉर्मली इस एज में मैं देखते नहीं ज़्यादातर को चाहिए कंफर्ट लग्जरी गाड़ी वो सब चीज़ होती है, बट सर यूज़ करते हैं फोर बाई फोर।
जैसा कि ये इसका सस्पेंशन बहुत सॉफ्ट है कंपेयर टू एनी अदर गाड़ी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। आज हम बात करने वाले हैं जिमनी फोर बाई फोर के बारे में। जी हाँ, मारुति का प्रोडक्ट है जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, तो उसे का मैं कंप्लीट Ownership review करूँगा। सर इसको यूज़ कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, इवन जो इंडिया में लॉन्च नहीं तो उससे पहले भी सर इसको यूज़ कर चुके हैं, तो उसी के बारे में भी बात करेंगे सर से और परफॉर्मेंस की बात करेंगे, इसकी कैसी परफॉर्मेंस है, क्या कमियाँ हैं, क्या खूबियाँ हैं, किस तरीके से इसकी परफॉर्मेंस है और क्या क्या सर को इसमें बेनिफिट लगे अभी तक, और किस तरीके की कोई कमी है तो वो भी बताऊंगा मैं आपको, ऑफ रोडिंग को रिलेटेड कोई कमी होगी इसमें तो। चलिए बात करें सर से और बात करते हैं जिमनी फोर बाई फोर के बारे में। सर स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
हाँ सर, थैंक यू.
तो सर थोड़ा सा अपने बारे में फिर बात करते हैं अपने जिमनी के बारे में।
सर ऐसा है कि ये बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड बढ़िया एसयूवी है in all respects for off roading as well as for general city use, highway use and everything. सबसे बढ़िया बात इसके अंदर ये है कि इसका साइज़ इतना कॉम्पैक्ट है कि that it is very comfortable for manoeuvring as well as driving.
हम्म।
तो इसका प्लेजर है ही है, जिसको कि एसयूवी का शौक़ है और ऑफ रोडिंग का शौक़ है, वेरी कंफर्ट ड्राइव इसके अंदर मिलती है।
हम्म। तो अब बात करते हैं सर अपने इसके बारे में। सबसे पहले तो बात करते हैं कि आपने कब परचेज़ की थी इसको?
मैंने इसको 20 जून को परचेज़ किया।
बीस जून को, तो अराउंड एक महीने के आसपास होने वाला होगा इसका आपका तो।
हाँ, इसको मैंने करीब चला दिया ढाई एक हज़ार किलोमीटर,
ढाई हज़ार किलोमीटर रन हो चुकी है, ठीक है, तो दो हज़ार के आसपास, बाईस सौ किलोमीटर के आसपास रन हो चुकी है।
दो हज़ार बाईस।
तो इसका भी मैं कंप्लीट डिटेल बताऊंगा। तो सर आपने कब बुकिंग करवाई थी और बुकिंग में वेटिंग पीरियड कितना था इसका?
इसको मैंने बुक कराया था 18 फरवरी को विपुल मोटर्स पे, नेक्सा के डीलर हैं अपने जयपुर में, वहाँ बुक कराया था।
हम्म। ठीक है,
एंड लॉन्च ये हुई थी ये 5 या 7 जून को, उसके बाद के अंदर जो है 15-20 के दिन के अंदर, मतलब मैंने कराई थी automatic, but then I changed it to this manual top end.
पंद्रह बीस दिन के अंदर अंदर मैं manual, ठीक है, ये मैनुअल टॉप वेरिएंट है, मैनुअल में टॉप वेरिएंट है वही है ये, ऑटोमेटिक नहीं है, मैनुअल है, फोर बाई फोर है। तो सर आपने बुकिंग करवाई थी, आपको पंद्रह बीस दिन की डिलीवरी मिल गई थी इसकी।
हाँ,
ठीक।
सर आपने एक महीने से इसको यूज़ भी कर रहे हैं अप्रॉक्स एक महीना हो गया यूज़ करते हुए आपको तो बाईस सौ किलोमीटर रन हो चुकी है ठीक है। तो डीलरशिप एक्सपीरियंस कैसा था आपको जब अपने डीलर से परचेज़ की तो वो कैसा एक्सपीरियंस था वहाँ का आपका?
One of the best experience. ये मेरी चौबीसवीं पच्चीसवीं गाड़ी है अब तक, and this was the best experience.
ठीक
और स्पेशली जो नेक्सा शोरूम मैनेजर हैं mister Rajiv Sharma, he had been very cooperative and basically he explained, though I knew much about this vehicle, काफ़ी ब्लॉग्स वगैरह देखे थे बाहर, मैंने यूज़ भी की थी किसी फ्रेंड की इन थाईलैंड, एंड तो वहाँ पे बेसिकली जो है इस पर्टिकुलर शोरूम पे मुझे इतना कंफर्ट मिला कि दैट आई वाज, कैसे गए कैसे लाए पता ही नहीं लगा।
अच्छा।
वाज वेरी प्लेजेंट।
ये तो डीलरशिप एक्सपीरियंस काफ़ी शानदार था आपका। ठीक है अब बात करते हैं गाड़ी भी आपने परचेज़ की तो कुछ चेंजेस करवाए इसमें या वो स्टैंडर्ड था?
नथिंग, मैं कभी गाड़ी में चेंज नहीं करवाता and I go for genuine accessories.
ठीक है। हम्म
जो एसेसरीज इसमें है ओरिजिनल नेक्सा की हैं एंड उसके अंदर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। और बेसिकली इसके अंदर क्योंकि सिक्स एयरबैग्स है तो ये सीट कवर्स जो है ये हमेशा मैं हर किसी को सजेस्ट करूँगा कि ओरिजिनल नेक्सा के ही लगाएं, क्योंकि अगर वो बाज़ार से लगवा के या प्रॉपर इसका कट नहीं लगवाते हैं तो it will not deploy.
हम्म हम्म Right सिक्स एयर बैग है राइट ठीक है।
छः एयरबैग है।
तो अब बात करते हैं हम लोग आप इसको पहले अभी आप गाड़ी यूज़ कर रहे थे पहले भी आपने गाड़ी रन की हुई है तो पहले कहाँ रन करते थे गाड़ी आप ये वाली?
पहले ये एक्चुअली मैं थाईलैंड गया था तो वहाँ पे ये थ्री डोर चलती है, ठीक है जी, तो वो अपने किसी फ्रेंड की मैंने चलाई।
हम्म जी जी। रन करी जाती है। तो वहाँ जो थ्री डोर रन की थी आपने यहाँ पे फाइव डोर में लॉन्च की है मारुति ने तो दोनों में कोई डिफरेंस लगा आपको या
दिस इज़ मोर कंफर्टेबल, क्योंकि देखिए इंडियन मेंटालिटी के हिसाब से luggage and boot is the basic requirement.
हम्म हम्म
अब वो कंबल लपेट के हिंदुस्तानी नहीं चलता है, बोरिया बिस्तरा लेके चलता है।
चलता है करेक्ट
तो फॉर दैट पर्पस जितना इसमें जगह है it is sufficient for four persons.
sufficient है। ठीक है तो आप जब ये परचेस कर रहे होंगे आपने भी ये भी देखी और भी गाड़ियाँ रन करते हैं आप तो फोर बाई फोर में Thar भी अवेलेबल है मार्केट में ठीक है और भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं तो जब ये परचेस की तो इसी को लेने कोई स्पेसिफिक रीज़न आपका?
स्पेसिफिक रीज़न एक तो इसकी वर्ल्ड वाइड जो रिपोर्ट देखी है और इसका जो बेसिकली यहाँ चला के भी जैसे ऑफ रोडिंग इसमें की है मैंने, तो आई फेल्ट के दिस इज़ मोर अपने क्या नाम से capable vehicle in all respects.
हम्म
और सबसे बड़ी खूबी इसकी है कि ये एक कॉम्पैक्ट सुकड़ी हुई गाड़ी है।
हम्म
तो जो गंदे टेरियंस हैं प्लस जहाँ पहाड़ों के अंदर और उधर हम लोग खूब जाते रहते हैं तो वहाँ जहाँ चौड़ी गाड़ी को जगह कम मिलती है, देखिए आप हिल साइड में जाएंगे तो आपको मैक्सिमम ऑल्टोज दिखेंगी लोगों के, लोकल के पास, वो फोर बाय फोर भी नहीं है, बट उसका पिकअप एंड जिप जो है वो मतलब इतना कंफर्ट देती है कि वो जो है बड़ी वाली थार, फॉर्चूनर ये वो पीछे रह जाती और वो लोकल की एक छोटी सी ऑल्टो आगे चली जाती है।
हम्म। राइट नहीं रखते, करेक्ट, नॉर्मल है। जी।
तो ये गाड़ी सकड़ी होने की वजह से for those reasons it is very good.
हम्म
और एक क्योंकि पेट्रोल है तो even for cold start
hmm I think diesel में problem,
this has an additional benefit.
ठीक है। तो थार में कुछ इश्यूज लगे थे आपको, जो कोई रीज़न तो थार
Thar मैंने ज़्यादा चलाई नहीं, बट थार के अंदर बेसिक इशू एक तो क्या है कि looking to my age, ingress and outgress का सबसे बड़ा रीज़न।
अच्छा।
बाकी मैंने स्कॉर्पियो रखी हैं दोनों।
हम्म।
सबसे फर्स्ट मॉडल मेरे पास जी एल एक्स जो 2600 सीसी वाली थी, उसके बाद फिर वो जो 200 सीसी वाली आई वो टॉप एंड रखी, बट उसके अंदर भी जो बेसिक था रोलिंग बहुत थी, इसके अंदर गाड़ी में बॉडी रोल नहीं और है जितना वो टॉलरेबल है।
हम्म हम्म।
मतलब एकदम जैसे आपको कहीं डाइवर्ट करके नीचे डालनी पड़ी, ऊपर चढ़ानी पड़ी, तो it gives a very normal body roll जो कि इतना तो आएगा।
आएगा। सर आपकी एज क्या होगी? आप अभी भी ऑफ रोडिंग का शौक है आपको तो?
सिक्सटी एट, सिक्सटी एट, हाँ खूब करता हूँ।
सिक्सटी एट, तो अभी भी आप ऑफ रोडिंग का शौक रखते हैं? ठीक है, <laughs> वो काफ़ी अच्छा है। और उसके अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं क्योंकि आप जैसे आपने ये लिए, क्योंकि थार काफ़ी टाइम से अवेलेबल है मार्केट में, वो भी ऑप्शन एक अच्छा बनता है, बट थोड़ा बल्कि बॉडी है, आप बोल रहे हैं रोलिंग वाला इशू ज़्यादा होता है इसमें, कंफर्टेबल ही इनग्रेस एग्रेस में भी कंफर्टेबल नहीं है वो, ये सब चीज़ें आपको इसमें कंफर्टेबल है कंप्लीट चीज़ें।
हाँ बिल्कुल कंफर्टेबल।
ठीक है आप
बाकी इसके अंदर जैसे ग्लास होल्डर्स नहीं है, कई लोग कहते हैं कि इसके अंदर मोबाइल रखने का नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है।
हम्म।
तो सर हम लोगों ने तो जिस ज़माने से गाड़ियाँ रखी हैं लॉन्ग स्टिक वाली विलीज जीप्स वगैरह, तो उनके अंदर तो पर्दों के अंदर जो है वो बनाए जाते थे खाने, अपना मतलब सामान रखने के लिए।
हम्म। हम्म। खाने <laughs> सामान रखने के लिए पर्दे वाले गैप जो
हाँ, और आगे पानी के लिए छागला लटकाया जाता था कैनवास का।
<laughs>
तो ये ग्लास रखने का और इसका उसका तो चलन ना उस ज़माने में था भी नहीं। और बेसिकली ऑफ रोडिंग के लिए उसके लिए इन चीज़ों की अगर आप रखेंगे तो they will be hurdle in your enjoyment, they won't be मतलब लग्जरी।
है भी नहीं। ऑफ रोडिंग में वो सब लग्जरी फीचर्स हैं, वो आपको ऑफ रोडिंग में ज़रूरत भी नहीं उन सब की देखा जाए तो।
और इसकी सीट पीछे वाली फोल्ड हो जाती है, काफ़ी कुछ सामान आ जाता है।
हम्म।
और मतलब अगर आप जैसे ऑफ रोडिंग के अंदर या वैसे कहीं तीन आदमी है तो एक सीट को फोल्ड करके you can have every luxury, और चारों सीटें यूं करके आप कहीं पिकनिक के लिए बैठे हैं तो मतलब ये पूरा बेड बन जाता।
अभी हम बात करते हैं मेनली आप ऑफ रोडिंग करते हैं तो अभी आपने ऑफ रोडिंग की होगी जो रिसेंट में तो वो कहाँ पे यूज़ किया
एक्चुअली मैं इसको बीकानेर के आगे ले गया था, इन अपने क्या नाम से दोस्त Chhatargarh side and that side, और मेरा बेटा इसको अपने क्या नाम से पुष्कर के आगे क्लिप ये बच्चा दे देगा, इसी गाड़ी का क्लिप है इसके नंबर के साथ।
हम्म। हम्म हम्म ठीक है।
तो जिसके अंदर मतलब जहाँ पे अपने क्या नाम से Thar वगैरह और वो लोग पूरे 4x4 में वहाँ के लोकल सफारी के लिए ले जाते करते हैं, ये गाड़ी नॉर्मल 4x4 के अंदर मतलब फर्स्ट वाले भी आराम से उन उस ट्रैक पे चलिए और कहीं कोई इसने मतलब जो है दिक्कत नहीं दी।
राइट प्रॉब्लम नहीं है।
हम लोग इतने एक्सपर्ट भी नहीं थे जितने कि वो लोग जो रोज़ उस ट्रैक पे सफारी कराते हैं, बट ये मतलब जो है हर तरह से मतलब जो है कंफर्टेबल।
हम्म कंफर्टेबल रही है ठीक है ऑफ रोडिंग के लिए। ठीक है एक पॉइंट और पूछते हैं अपने जैसे इसके टायर साइज़ वैसे तो सफिशिएंट है स्पेस भी काफ़ी अच्छा ऑफ रोडिंग के अकॉर्डिंग बट आपको लगता है कि थोड़ा टायर साइज़ इसका इंक्रीज हो सकता था ये
ऐसा है कि देखिए मैं बेसिकली गाड़ी की ओरिजिनलिटी में कभी इंटरफेयर नहीं करता, और स्कॉर्पियो भी जब मेरे पास दोनों गाड़ियाँ रही हैं मैंने कभी उनमें बड़े टायर नहीं लगवाए।
हम्म
एक दफ़े गलती से जो सेकंड गाड़ी मैंने ली थी उसमें बड़े टायर लगवाए थे, उसकी wear and tear of the suspension, जिस तरह का सस्पेंशन मैं ड्राइविंग में पसंद करता हूँ वो मज़ा उसका चला गया था। फिर मैंने वापस यहाँ सीएट वाले हैं सपरा जी अपने एम आई रोड के ऊपर जाके न्यू कॉलोनी के अंदर, उनसे मैंने वापस वो ओरिजिनल फिटमेंट वापस लगवाया।
हम्म अच्छा। आप
तो मेरे को बेसिकली इस टायर में कोई मतलब जो है दिक्कत नहीं है। और बेसिकली ठीक है स्पेस ज़्यादा है तो जैसे कहीं ऑफ रोड में और उधर दिक्कत नहीं आती है, कहीं स्नो वगैरह है कुछ है तो ये आराम से मतलब जो है निकल जाती।
हम्म निकल जाते हैं आराम ठीक है। ये तो हो गई इसकी ऑफ रोडिंग के फीचर्स और बात है उसके बारे में कि कंफर्टेबल है कंप्लीट सिटी में भी आप इसको यूज़ करते होंगे सिटी राइड में भी वहाँ कैसे परफॉर्मेंस है
बिल्कुल ठीक है। 20 किलोमीटर मेरी एवरेज रनिंग है सिटी की, तो जयपुर के ट्रैफिक के अंदर कोई चांदपोल या उस साइड तो मुझे जाना नहीं, और जितना सा मेरा है वैशाली से सी स्कीम और सी स्कीम से Tonk road plus high court जाना आना, तो उसके अंदर बेसिकली मेरे को कहीं ये नहीं लगा कि ऑटोमेटिक की ज़रूरत हो।
हम्म हम्म हम्म। चलो
हाँ, थोड़ा सा जो लंबी स्टिक वाला गियर होता है वो हिलेगा तो सही।
हम्म हम्म
अब जिसके दिल में विलीज बसी हुई है पुरानी, तो उसको मैनुअल ही पसंद आएगी with long stick।
जी पसंद है right correct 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 वो अपना एक मज़ा है अपना अपना क्रेज़ है उस चीज़ को लेके।
तो अपना शौक है।
शौक है जी भाई सही भाई। ठीक है।
अब बात करते हैं अपने थोड़ा सा इंटीरियर दिखाते हैं इसके बारे में, ठीक है।
हाँ देखें।
इंटीरियर में स्क्रीन वगैरह परफेक्ट है, टेन इंच का अराउंड स्क्रीन है इसका, कंप्लीट एलईडी टच स्क्रीन है फुली, ठीक है, उसमें कोई
परफेक्ट है सर। हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। और बहुत यूज़र फ्रेंडली है।
हम्म
मतलब मेरे ज़माने के आदमी को इसमें ऑपरेट करने के अंदर मतलब जो है कोई दिक्कत नहीं आ रही। आराम से फ़ोन कनेक्टिविटी है। हाँ इसमें प्रॉब्लम बस एक ही है बिकॉज़ ऑफ़ रेगुलेशंस मतलब जो है ये जैसे बच्चा पीछे बैठा है तो ये seat belt you have to tuck in मतलब ये इसको लॉक करके रखना ही पड़ेगा।
अदरवाइज साउंड रनिंग रहेगा,
अदरवाइज़ जो है ये जो है बीप अलर्ट्स इसके कंट
अलर्ट कंटिन्यू। चारों जो है सीट्स उसके लिए कंपल किया हुआ है इन्होंने अलर्ट।
हाँ अच्छा चारों बिकॉज़ ऑफ़ द अपने नॉर्म्स सिक्योरिटी नॉर्म्स उसके अकॉर्डिंग
हाँ सिक्योरिटी नॉर्म्स तो B S six phase two में जो नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग है। ये थोड़ा सा आई थिंक इशू ये तो नहीं होना चाहिए।
ये शायद हो सकता है कंपनी आगे रिजॉल्व कर दे बट बेसिकली अगर इनको आप दोनों को टाई कर देते हैं, क्योंकि मैंने सेंसर्स वगैरह से छेड़खानी नहीं कराई इसको बंद करवाने की, वो कर देते हैं।
हम्म, तो वो भी
एक इशू इसमें पीछे आता है, ये जो वायर्स हैं यहाँ के, इसके ये पीछे का डिफॉगर के ये खुले हैं।
हम्म डिफॉगर के लिए। अच्छा।
तो ये जैसे ये मैंने स्पेशली बाहर से मंगवाए हैं थाईलैंड से, जो ये हमसे नहीं तो ये मैक्सिमम गाड़ियाँ मैंने देखी हैं नई भी, जो ये इतना सेंसिटिव है वो तार, क्योंकि वो कॉपर वायर है, वो सामान रखने में निकालने में टूट जाता है।
अच्छा।
तो ये दोनों जो है ये कंपनी को देना चाहिए।
देना चाहिए। ठीक है, आई थिंक हाँ बेसिक्स ही है ये तो रिक्वायरमेंट।
बेसिक, ये बेसिक रिक्वायरमेंट है, क्योंकि वो एकदम से वो आप कई गाड़ियों में देखेंगे वो टूटे हुए
ठीक है, अभी बूट स्पेस भी दिखाता हूँ मैं लगा तो इसका बूट स्पेस काफ़ी अच्छा खासा बूट स्पेस है इसके अंदर।
अबोट सर ठीक है, फिर सीट फोल्ड हो जाती है और बैक सीट टू पोजीशंस में एडजस्टेबल।
हम्म जो टॉप में दिया हुआ है आपको, ठीक है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो बूट स्पेस का मेन फ़ायदा ये है इसमें कि Thar में आपको बूट स्पेस बिल्कुल नहीं मिलता है उसमें, तो सिर्फ दिखावट के लिए कि ठीक है आप
पर बाहर इसकी थ्री डोर में भी नहीं मिलता है जो बाहर चल रही है, बट क्या है कि उन लोगों के वो लिविंग स्टाइल्स अलग हैं, बेसिकली बैक पैकिंग एंड मतलब वो उसमें चलते हैं, तो हाँ अपने को रिक्वायरमेंट।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म बट इंडिया में आई थिंक रिक्वायरमेंट है बूट स्पेस की तो, क्योंकि हम लोग उसके अकॉर्डिंग ट्रैवल नहीं करते वहाँ के अकॉर्डिंग। तो साथ में मैम भी हैं आपके और ग्रैंडसन भी हैं। तो ma'am sir four by four use करते हैं, ठीक है। तो आपको कैसा लगता है इसकी परफॉर्मेंस गाड़ी की जब आप में रन करते हैं? क्योंकि नॉर्मली इस एज में मैं देखते नहीं ज़्यादातर को चाहिए कंफर्ट लग्जरी गाड़ी वो सब चाहिए होती है, बट सर यूज़ करते हैं four by four.
It's very comfortable, very compact.
Hmm
There is no problem with any मतलब टाइप ऑफ सीटिंग प्रॉब्लम भी नहीं है।
हम्म।
You can
एक आप एक बार हम बात करते हैं, आप बैठिए आराम से, क्योंकि फोर बाई फोर है तो कई लोगों को लगता है कि सिटिंग की बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है इस एज में।
नहीं तो स्कॉर्पियो में you have to one leg here and
हम्म। पकड़ना है आपको फिर वही। राइट राइट कुछ नहीं। कंफर्टेबल है कंप्लीट ठीक है। आप भी साथ में घूमते हो अपने दादाजी के ठीक है। ग्रैंड फादर के साथ में जाते आते हैं। तो ऑफ़ रोडिंग पे गए साथ में आप? एक बार गए हो आप। कैसा एक्सपीरियंस था वहाँ पे इस गाड़ी को लेकर?
मेरे एक्सपीरियंस था कि ये इसका सस्पेंशन बहुत सॉफ्ट है कंपेयर टू एनी अदर गाड़ी। मैं वैसे एक बार Thar में बैठा हूँ मेरे फ्रेंड के डैड के साथ तो वो उसमें सस्पेंशन थोड़ा हार्ड तो इसलिए वो उसमें नहीं है और जो स्पीड ब्रेकर पे से नॉर्मली भी जाती है अभी आते हुए भी हमको फील नहीं हुआ ऐसा कोई कि स्पीड ब्रेकर पे से जा रही है पता नहीं चल रहा है इतना सॉफ्ट सस्पेंशन है इसका।
हम्म हम्म।
एज सच फिर कोई दिक्कत नहीं आई।
अच्छा।
मतलब स्टीप था बहुत कंपेरिजन में।
हम्म हम्म
ऑलमोस्ट सेवेंटी डिग्री का ऐसा स्ट्रेट ऐसा एंगल था वो।
तो
बिना हिल डिसेंट के वो आसानी से उठ रहा।
आधा हो गया। तो ठीक है फीचर्स वाइज लोडेड है काफ़ी। फीचर्स में कोई इशू नहीं है ऑफ़ रोडिंग के लिए परफेक्ट कार है आपको ये।
कोई इशू बस इसमें 360 कैमरा होना चाहिए।
राइट वो कहीं
That was basic requirement of a SUV which has to do off roading और अदरवाइज ऑल्सो बाकी तो कोई विजिबिलिटी प्रॉब्लम नहीं है, कोई किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ है।
hmm और कोई इशू नहीं है
वो एक कंपनी ने मतलब जो है कॉस्ट कटिंग
थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग हुई है कॉस्ट को लेके वैसे। तो ऑन रोड सर कितने की पड़ी थी आपको ये गाड़ी?
ये ऑन रोड मेरे को top end manual with all these accessories and all ये सोलह चालीस के करीब पड़े।
टॉप सिटिंग कंफर्ट का देखते हैं अपने अब एक बार। मैम आप भी बैठिए सर आप भी आइए एक बार। आपको ऑफ़ रोडिंग करनी होती है मेनली इससे कि यूज़ है आपका। तो आप लॉन्ग रन पे भी जाते हैं इसको लेके तो जैसे आप बीकानेर बता रहे थे आप बीकानेर साइड में भी गए थे तो वो सब रहता है। तो वहाँ पे कंफर्ट कैसा रहता है आपको सिटिंग को लेके?
कंफर्ट प्रॉपर मतलब जितना मेरा पोस्चर है हाँ सीट एडजस्टेबल नहीं है ऊपर नीचे बट मेरी हाइट में I am very comfortable मेरा सन की हाइट मेरे से करीब चार एक इंच कम है तो उसको भी कोई एज सच दिक्कत नहीं आती।
प्रॉपर कंफर्टेबल
और बेसिकली क्या है कि पोस्चर हम लोग तो ओल्ड स्कूल है तो वी जनरली ड्राइव एट अपने दिस पोस्चर स्ट्रेट पोस्चर तो हमको पीछे बैठ के तो वैसे भी नहीं चलानी।
एक पोस्ट करेक्ट है करेक्ट हाँ आप रन कर रहे हैं तो उसमें रनिंग
तो हाँ और लेग स्पेस मतलब I am five ten and half तो किसी तरह से कोई दिक्कत नहीं है। अभी इतनी जगह और है और पीछे देख लीजिए आप इस सीट पोजीशन पे भी पीछे अगर कोई बैठता है तो तो उसका मतलब जो है स्पेस उसकी काफ़ी है।
हाँ तो पीछे स्पेस
अभी मतलब जो है ये सीट इतनी और आ सकती
नहीं
बहुत रिलीफ देती है इसकी सीट।
तो कंफर्टेबल है रनिंग लिए लॉन्ग रनिंग में भी आप जा सकते हैं ऑफ़ रोडिंग में कई बार होता है कि था
हाँ। मतलब हम बीकानेर से जयपुर नॉन स्टॉप आए।
ठीक है आप भी सिक्स एयर बैग है इसके अंदर सेफ्टी को लेके भी कोई कंसर्न नहीं है। सिक्स एयर बैग दिए हुए हैं आपको कोई इसमें।
वैसे एयरबैग के भरोसे तो चलना नहीं चाहिए, पर हाँ सेफ्टी पूरी
नहीं वो तो खैर लेकिन हाँ गवर्नमेंट ने प्रोवाइडेड है एयर सेफ्टी तो एयर बैग्स के या कोई सी भी सेफ्टी हो गाड़ी में वो तो नहीं बट खुद के कंफर्ट पे ही है।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल
आप जितना कंफर्टेबल रन करेंगे वो आई थिंक बेस्ट रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा इसमें एक चीज़ और जैसे बाकी जो गाड़ियाँ अभी जाती है लग्जरी गाड़ी की बात करें तो बाकी सब में डिजिटल माइलोमीटर्स वगैरह आया था आपका। इसमें वही जो old school type
ओल्ड स्कूल है बट मतलब it has a good display देखने में कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होती और स्टेयरिंग भी जो है दो जगह एडजस्टेबल है टेलीस्कोपिक नहीं है।
टिल्ट है टिल्ट का ऑप्शन मिल जाता है, टेलीस्कोपिक नहीं है आप।
हाँ टेलीस्कोपिक नहीं है।
वो आई थिंक वो रिक्वायरमेंट भी ऑफ रोडिंग में आपको उसकी रिक्वायरमेंट
हाँ मतलब इसकी जो सिटिंग है और इसका जो पोस्चर है तो उसमें जो लोग कई नुक्स निकालते हैं कि साहब इसमें वो होना चाहिए तो आई पर्सनली फील के it does not require telescopic.
हम्म
हाँ 360 कैमरे की इसमें ज़रूरी है ज़रूरत।
नेगेटिव
और एक छोटी सी मतलब एक वैसे तो यहाँ आ जाता है ये लेफ़्ट लेग मतलब मैनुअल में, अदरवाइज मतलब एक लेग लेग की मतलब जो है रेस्टिंग की स्पेस फॉर लॉन्ग रन्स ज़रूरी है।
हम्म स्पेस होना हम्म
बट अगेन क्योंकि ये ऑफ रोडर है तो ऑफ रोडर के अंदर पाँव आराम से रखने का टाइम कहाँ मिलता है।
हम्म जी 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 राइट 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 बट हाँ एक थोड़ा सा वो हो जाता है कि आप लॉन्ग रनिंग में अगर जा रहे हैं कहीं पे हाईवेज में यूज़ कर रहा हूँ वहाँ पे रेस्ट के लिए रिक्वायरमेंट हो जाती है कई बार।
हाँ हाईवेज हाईवेज की बात पे ध्यान आया, in Bikaner throughout we went on, मतलब क्योंकि वो हाईवे काफ़ी खुला है एंड उसमें ज़्यादा ट्रैफिक, तो वी वेंट ऑन क्रूज, मतलब इसमें क्रूज कंट्रोल है, तो वी वेंट ऑन क्रूज और 80-90 की क्रूजिंग पे it gave an average of 16.7
हम्म हम्म अच्छा ओके हाँ क्रूज कंट्रोल है। हम्म सिक्सटीन पॉइंट सेवन ठीक एवरेज स्पीड ऑफ एटी
at 80 to 90।
ठीक है तो वो भी अच्छा एवरेज है आपको Off Roading Car के
हाँ 16.7 इन पेट्रोल, मतलब इसमें
वो काफ़ी अच्छा। और सिटी एवरेज की बात करें इसकी तो स्टैंडर्ड
सिटी एवरेज की बात करें तो जो मेरी रनिंग है from Vaishali to C scheme and high court, then अपने Tonk road up to the debt recovery tribunal, तो बेसिकली इसका मतलब जो है 15 to 14, sometime 13, high traffic के अंदर 12.5 प्लस अपने क्या नाम से 14.5, कभी कभी 15।
hmm आई थिंक वो भी सफिशिएंट है आपके तो Off Roading Car के अकॉर्डिंग बेस्ट
हाँ, मेरे हिसाब से मतलब जितनी सी मेरी रनिंग है 20 किलोमीटर की, 22 किलोमीटर।
बेस्ट है ठीक है। अच्छा एक फीचर और काफ़ी अच्छा है इसके अंदर जो ऑफ रोडिंग में बहुत अच्छा काम आता है वो है आपका हेडलाइट पे वॉशर।
हाँ, headlight washer is a very अपने क्या नाम से, हालांकि मेरे को अभी तक उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी है क्योंकि since I we are old schools, तो बेसिकली वो आदत यही है कि जब उतरते हैं तो पहले तो अपना ये पूछते हैं और उसके बाद शीशा पूछते हैं आगे लाइट का।
हम्म हम्म जी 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 जी
<laughs> तो बेसिकली हम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ी है, but definitely it is a very beneficial.
हम्म कई बार आप वो बहुत ज़्यादा रस्ट है तो आप यूज़ कर सकते हो उस फीचर को भी, वो भी काफ़ी अच्छा काम आने वाला है आपको।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
आप ऑफ रोडिंग भी करते हैं, हेडलाइट्स का थ्रो कैसा है नाइट में बात करें अपने हेडलाइट्स वगैरह की लाइट
कोई दिक्कत नहीं है किसी तरह की, आई डोंट फील एनी.
देखिए इसमें कोई वो फैंसी लाइट्स वगैरह नहीं दी गई है, स्टैंडर्ड लाइट्स है जो एलईडी है, लेकिन
नहीं नहीं, हाँ जो टॉप एंड के अंदर जो एलईडी लाइट दी हुई है और जो नीचे के फॉग लैम्प्स दिए हैं, for normal use they are sufficient.
हम्म हम्म Right. तो अब अगर अपन बात करें गाड़ी के बारे में तो कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स तो आपके लोगों के बेस्ट है वो पॉइंट्स गाड़ी के अंदर कि ये फीचर्स हैं, ये फीचर्स हैं, जो बेस्ट फीचर लगता है आपको गाड़ी के अंदर, वो क्या क्या फीचर्स होंगे जो आपको पसंद आते
बेस्ट फीचर मतलब रोड प्रेजेंस, देन अपने क्या नाम से मैनेवरेबिलिटी, दे आर
हैं। हम्म ठीक है। और बूट स्पेस हो गया इसका सीटिंग कंफर्ट सीटिंग कंफर्ट है बहुत बेस्ट है।
बूट स्पेस वगैरह हो गया नॉर्मल. For four person it is a compact car.
Comfort okay अब बात करते हैं अपने इसके नेगेटिव पॉइंट्स जो आपको लगता है मिसिंग हो और फीचर्स उसमें ऐड कर देनी चाहिए कंपनी को।
मैं तो यही कहूँगा कि एक तो जो बार बार रिपीट कर रहा हूँ मैं 360 डिग्री कैमरा, वो बहुत एक कन्वीनियंट चीज़ है वो बहुत।
थ्री सिक्सटी कैमरा चाहिए आपको राइट हाँ।
दूसरा इसका जो रिवर्स कैमरा है that is of not good quality. वो ऐसा लगता है जैसे कोई चाइनीज़ आइटम इन्होंने उठा के इसमें लगा दिया है।
लगा दिया हो। हाँ क्योंकि गाड़ी की प्राइस तो काफ़ी अच्छी है।
हाँ, जो बाहर थाईलैंड वाली मैंने ये चलाई है उसका रिवर्स कैमरा, हालांकि उसके अंदर ये वाला छोटा है, हाँ थ्री डोर में, बट रिवर्स कैमरे की क्वालिटी इससे बेटर है।
इंफोटेनमेंट सिस्टम हम्म हम्म। ठीक है तो I think कम क्योंकि छोटे छोटे फीचर्स हैं बट ये आपको काफ़ी इम्पैक्ट करते हैं गाड़ी का।
छोटे छोटे फीचर्स हैं जिसमें इन्होंने कॉस्ट कटिंग की है, बाकी वो नहीं।
तो वो नहीं करनी चाहिए कंपनी क्योंकि प्राइस है क्योंकि स्टार्टिंग में तो जो आया था वो आया था इसके प्राइस को लेके कि प्राइस इसकी बहुत कम होने वाली होगी दस लाख में भी आ जाएगी। बट ऐसा नहीं हुआ प्राइस अच्छी आ जाएगी तो फीचर्स भी आपको लोडेड होने चाहिए उसके अकॉर्डिंग
और एक ये सीट, जैसे मैंने कहा कि भाई मेरे को तो ठीक है, अब कईयों को जैसे शॉर्ट हाइटेड है और कुछ है, अगर हाइट एडजस्टेबल भी डाल देते तो वो कोई फीचर इतना बड़ा लंबा चौड़ा
हाइट एडजस्टेबल भी तो इम्पैक्ट नहीं होता उसकी बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग में नहीं उसकी तो।
एक पीछे का बताया मैंने, वो मेन है वायरिंग वाला।
राइट वायरिंग वाला इशू जो था आपने डिस्कस किया है। ठीक है हाँ बेसिक छोटी छोटी चीज़ है ये बट ये होता है कि कुछ फीचर्स होते हैं गाड़ी के कंप्लीट पे कर रहे हो आप तो उसके अकॉर्डिंग ये फीचर्स भी आपको मिलने चाहिए। ठीक है तो ये था एक ओवरऑल review जिमनी के बारे में जो सर से बात की हमने कि कैसी परफॉर्मेंस है गाड़ी की, क्या कमियाँ हैं, क्या खूबियाँ हैं, किस तरह की परफॉर्मेंस रहने वाली है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको पसंद आएगा, पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you very much दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।